नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका BSA Tricky Classes में। तो काफी इंपॉर्टेंट क्लास जो है आपके लिए लेकर आ चुके हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग आज का जो सेशन रहने वाला है और अगर ये क्लास आप लोगों को जो है पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, क्लास को मिलकर शेयर कीजिएगा और अपनी क्लास को मिलकर आप लोग सपोर्ट कीजिएगा। तो UP POLICE CONSTABLE के लिए यूपी ट्रिपल एस सी पीईटी और SSC GD यूपीएसआई, ये क्लास इन सभी एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट रहने वाली, जैसा कि आपको पता होगा। ये क्लास आपका UP POLICE CONSTABLE, UP triple S C PET, SSC GD, UPSI के लिए जीके जीएस का महातांडव होने वाला है। इसमें मैं बहुत सारे क्वेश्चन लेकर आया हूं दोस्तों, मैराथन होने वाली है और यूपी की परीक्षा में जो भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं वो सारे क्वेश्चन आज हम आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाले हैं। तो बहुत इंटरेस्टिंग क्लास है और अगर ये क्लास आप लोगों में से किसी को भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और अपनी क्लास को मिलकर आप सभी लोग जो है यहाँ पर सपोर्ट कीजिएगा, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं आज की अपनी इस क्लास को। जय बीएसए, जय bsa class. करते हैं दोस्तों आज की क्लास की शानदार शुरुआत। तो पहला सवाल आपके सामने आपको दिया गया है, बरसाई की संधि। आओ भाई, आज क्वेश्चन ऐसे होंगे दोस्तों, क्वेश्चन ऐसे जिससे अंग अंग ढीला हो जाएगा, क्वेश्चन ऐसे जो ढीला कर दें अंग अंग आपका। वर्साई की संधि किसके द्वारा मान मर्दन किया गया था? तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो ए, बी, सी या फिर डी। चलिए सर, टॉपिक से क्लास कब से स्टार्ट हो रही है बताओ पहले। वो आठ बजे होगी, डेली आठ बजे। टॉपिक वाइज जो क्लास है वो आप लोग जितने भी बच्चे यहाँ पर टॉपिक वाइज क्लास को कंप्लीट करना चाहते हैं, तो जो टॉपिक वाइज जीके है जो पेपर में आती है, टॉपिक वाइज जीके जो है आपकी रात में आपकी आठ बजे होगी और ये क्लास आपकी होगी बीएसए गवर्नमेंट जॉब न्यूज पर। जिस बच्चे को अपने जीके के टॉपिक कंप्लीट करने हैं, जिस बच्चे को अपने जीके के सारे टॉपिक कंप्लीट करने हैं, तो वो आज ही हमारे नए channel BSA government job news को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है ना। ये आपकी आठ बजे होगी, ठीक है। चलो भाई, इतनी जानकारी काफी है, बाकी सब कुछ मैं इसी पे पढ़ाऊंगा, टॉपिक केवल उस पर कंप्लीट होगा, प्रैक्टिस सब कुछ इस पर होगा। चलो जर्मनी, तो जिनका भी आंसर आ रहा है जर्मनी आ रहा है, बिल्कुल राइट है, सही जवाब आपका जर्मनी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, चीन में 1911 के विद्रोह का क्या परिणाम हुआ? चीन में 1911 के विद्रोह का क्या परिणाम हुआ? सही जवाब होगा एक गणतंत्र की स्थापना हुई। तो अगर आपका आंसर आ रहा है एक गणतंत्र की स्थापना हुई, बिल्कुल राइट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, समान स्वतंत्रता, समानता और भाईचारे का नाम किसके साथ संबंधित है? स्वतंत्रता, समानता और भाईचारे का नाम जो है किसके साथ संबंधित है? तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो हमारा सही जवाब क्या हो जाएगा?
सर आप पेयर हो गए हैं, सर आप पेयर हो गए हैं मतलब समझा नहीं हरिओम दुबे, मैं आपकी बात समझा नहीं। तो जिन प्यारे दोस्तों का आंसर आ रहा है ऑप्शन बी फ्रांस की क्रांति बिल्कुल राइट है, सही जवाब हो जाएगा फ्रांस की क्रांति हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। हिटलर बेटा जर्मनी का चांसलर कब बना? हिटलर जो है जर्मनी का चांसलर कब बना? बेटा सब कुछ हमारे यहाँ फ्री होता है, पेयर नहीं है हम लोग, हम शिक्षा को बेचते नहीं है, ज्ञान जितना बांटोगे बढ़ेगा। हम खुद ज्ञान जो है अर्जित कर रहे हैं और आपको पढ़ाने के लिए हम सोच रहे हैं दोस्तों सब कुछ सीख कर आपको सिखा दें, ओके ना। अच्छा फेयर बोल रहा है, चलिए तो हिटलर जर्मनी का चांसलर कब बना? तो आपका आंसर हो जाएगा 1933 में। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा 1933 में। अगला सवाल आपके सामने आपको दिया गया है, नील नदी घाटी में किस सभ्यता का विकास हुआ था? हाँ डेली क्लास चलती है, बताइए दोस्तों नील नदी घाटी में किस सभ्यता का विकास हुआ था? तो नील नदी की घाटी में बच्चा मिस्र की सभ्यता का विकास हुआ था। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, हारा वही जो लड़ा नहीं। तो तन पर होगी वर्दी और कंधों पर होंगे सितारे, आ जाओ हमारे प्यारे BSA Tricky Classes में तुम्हारे। सब कुछ तुम्हारा है सनम, सब कुछ तुम्हारा है, बस तुम पढ़ो तो सही। कामयाबी बाहें फैलाए तुम्हारा इंतजार कर रही है। कोई आएगा, कोई तो आएगा खाकी वर्दी पहनकर, कोई तो आएगा खाकी वर्दी पहनकर, उसे मैं अपना लूंगी, उसे मैं अपनी बाहों में फैला लूंगी। तो बिल्कुल लग जाओ, डट जाओ, अड़ जाओ। तो सीने से लगाने के लिए कोई तैयार खड़ी है दोस्तों तुम लोगों के लिए, कामयाबी तुम्हारा इंतजार कर रही है, तू बस वर्दी पहनकर उस तक पहुंच तो सही, सीने से लगाने के लिए तैयार खड़ी है। तो लग जाओ, डट जाओ, अड़ जाओ, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। ईसा पूर्व द्वितीय सदी में कागज बनाने की कला को किसने खोजा था? तो बताइए दोस्तों, ईसा पूर्व द्वितीय सदी में कागज बनाने की कला को किसने खोजा था? तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे, चीनियों ने। बेटा कागज बनाया है सबसे पहले चाइनीज ने। कागज कहां से आया है? कागज आया है दोस्तों आपका चाइनीज से, ठीक है ना। कामयाबी की एक अदा है, ये मेहनत करने वालों पर फिदा हो जाती है, ठीक है ना। कामयाबी की एक अदा है दोस्तों, ये मेहनत करने वालों पर फिदा हो जाती है। बेटा वैकेंसी बहुत जल्द आ रही है और इन्होंने साफ कह दिया है कि जिस दिन फॉर्म आएगा फॉर्म के 40 दिन के अंदर पेपर करा लेंगे, तो ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा, इसलिए पढ़ लो, मौका नहीं है। और एक बार बेटा निकल गए तो फिर अगले 5 साल का इंतजार करना पड़ेगा। इस बार ये मौका मिल रहा है, दोबारा पता नहीं कब आएगा, पता नहीं। आपको पता है दोस्तों यहाँ पर जेल वार्डर के बाद अब जो है यहाँ पर UP POLICE CONSTABLE का नंबर है, ठीक है ना। तो ढंग से पढ़ लो, तैयारी कर लो, बाद में एज निकल जाएगी, फिर पुलिस वाला सपना कैसे साकार करोगे। तो बस लग जाओ, डट जाओ, यहाँ पर कामयाबी तुम्हारा इंतजार कर रही है, तुम वर्दी पहनकर पहुंचो तो सनम। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल आपके सामने, इसको देखिए। 1945 में अणु बम को गिराने जा, गिराए जाने से तबाह हुआ जो नागासाकी और हिरोशिमा था, भाई ये किस देश में है? नागासाकी और हिरोशिमा आपका जापान में है। तो आपका सही जवाब हो जाएगा जापान हो जाएगा।
अगला सवाल देखिए, इसको देखिए क्या दिया गया है आपके सामने, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने, इसको देखिए। और देखो बाकी अगर हम बात करेंगे, मैंने आप लोगों से भी कहा था जिसको अपनी जीके कंप्लीट करनी है, जीके हम आपको टॉपिक वाइज करा रहे हैं। अभी मैंने आपको बताया था बीएसए गवर्नमेंट जॉब न्यूज पर, जैसे कि आपको पता होगा आज रात जो आठ बजे, आज दो तारीख है, आज एक बहुत पावन काम हुआ है, आदित्य एल वन को लॉन्च कर दिया गया ग्यारह बजकर पचास मिनट पर सुबह सुबह। तो क्या क्या एग्जाम में क्वेश्चन बनेंगे वो सारे क्वेश्चन आपको आज रात आठ बजे बीएसए गवर्नमेंट जॉब न्यूज पर क्लास मिलेगी। तो इसके लिए आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। और दिल्ली पुलिस की बात करेंगे, सभी लोगों से मेरा दोस्तों निवेदन है कि दिल्ली पुलिस वाले भी यहाँ पर सभी लोग अपने BSA Tricky Classes को ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि हम आपको इस समय जो है मिशन वर्दी के तहत ये सारी क्लासेस प्रोवाइड करा रहे हैं। एक ही मिशन है, मिशन वर्दी, चाहे वो आपका एमटीएस हो उसमें भी हवलदार है, वर्दी मिशन है। आप लोगों का जीडी है उसमें भी वर्दी है, सीधे आर्मी बनोगे जाके आर्मी में जाओगे। दिल्ली पुलिस है उसमें भी वर्दी मिलेगी, कंधों पर सितारे लगेंगे। यूपी पुलिस की बात करेंगे इसमें भी सीधे वर्दी है, कंधों पर सितारे लगेंगे। यूपीएसआई है दोस्तों, दो सितारे लगेंगे आपकी वर्दी है, और यूपीएसआई का तो जलवा ही अलग है। तो मिशन वर्दी के तहत सारी क्लासेस चल रही हैं, बस पढ़ते रहो, मेहनत करते रहो। तो माओ जी डांग किस देश के साम्यवादी आंदोलन के नेता थे? तो हमारा सही जवाब हो जाएगा, यहां पर अगर हम बात करेंगे दोस्तों तो ये आ जाएगा आपका मलेशिया। अगला सवाल आपके सामने आपको दिया गया, इसको देखिए, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपके सामने, इसको देखिए, वी आई लेनिन का संबंध किससे है? वी आई लेनिन का संबंध किससे है? वेरी गुड, इसका संबंध है 1917 की रूसी क्रांति से। तो जिनका भी आंसर आ रहा है 1970 से, रूसी क्रांति से, बिल्कुल राइट है, परफेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ए आ जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, प्रथम विश्व युद्ध छिड़ने का तात्कालिक कारण क्या था? बताइए। प्रथम विश्व युद्ध छिड़ने का तात्कालिक कारण था आपका आर्कड्यूक फ्रांसिस फर्नांडीज की हत्या। तो जिनका भी आंसर आ रहा है एसैसिनेशन, जो राजनीतिक हत्या नहीं होती यहाँ पर, उसी को बोलते हैं the assassination of archduke Francis Ferdinand. तो जिनका भी आंसर आ रहा है ए, बिल्कुल परफेक्ट है। अगला सवाल देखिए क्या है, आपको मेल करना है, मिलाना है दोस्तों। एक तरफ आपके हैं फासिस्टवाद, एक तरफ है एडोल्फ हिटलर, एक तरफ है प्रजातंत्र, एक तरफ है लेनिन, फिर आपका यहाँ पर दे रखा है नाजीवाद, मुसोलिनी, समाजवाद और आपका वुड्रो विल्सन। तो यहाँ पर आपको दे रखा है ए, ये है बी, ये है सी और ये है डी। इनको वन टू थ्री फोर से आप लोग मिलाइए तो यहाँ पर आपका परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। देखिए दोस्तों, अगर हम बात करेंगे फासिस्टवाद की, अगर हम दोस्तों यहाँ पर बात करें यहाँ पर फांसीवाद की, फासिस्टवाद की, तो इसका संबंध आपका किससे है? मुसोलिनी से है। तो इसका संबंध जो आप लोगों का किन से है? इनका संबंध है मुसोलिनी से है। दूसरा नाम आ रहा है बी नंबर, प्रजातंत्र। प्रजातंत्र को सपोर्ट करने वाले दोस्तों यहाँ पर कौन है? तो प्रजातंत्र से आप लोगों के जो संबंधित है वुड्रो विल्सन, इनका नाम तो तुमने सुना भी होगा, वुड्रो विल्सन। प्रजातंत्र से रिलेटेड है आपके वुड्रो विल्सन है।
तीसरा नाम किसका आ रहा है? नाजीवाद का। तो दोस्तों नाजीवाद के समर्थक कौन है यहाँ पर? यहाँ पर नाज़ीवाद दे रखा है, नाजीवाद है नाज़ीवाद। तो इसके समर्थक आप लोगों के कौन है? तो ये हिटलर है। आप लोगों ने पढ़ा होगा हिटलर जो था यहाँ पर नाजीवाद का समर्थक था, तो यहाँ पर आपका नाजीवाद हो जाएगा, यही नाम सुना है। फिर आप लोगों का समाजवाद नाम आ रहा है दोस्तों। समाजवाद की अगर हम बात करेंगे इनका संबंध किससे है? तो ये आप लोगों के कहाँ दे रखा है यहाँ पर? लेनिन। लेनिन का संबंध है समाजवाद से। क्या आपको समझ में आ रहा है? मतलब आंसर हो जाएगा थ्री फोर वन टू। अगर आप में से दोस्तों किसी का भी आंसर आ रहा है थ्री फोर वन टू आ रहा है, बिल्कुल परफेक्ट है, राइट आंसर आ जाएगा, सी आ जाएगा। समझ में आ रहा है आपको? अब देखिए इंग्लैंड का पहला प्रधानमंत्री कौन था? जल्दी से बताएंगे सभी लोग। इंग्लैंड का पहला पीएम ये थे आपके रॉबर्ट वॉलपोल थे। इंग्लैंड के सबसे पहले पीएम है आपके रॉबर्ट वॉलपोल। अगर आपका आंसर आ रहा है रॉबर्ट वॉलपोल, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट आपके सामने आपको दिया गया है, इसको देखिए। हाँ, क्लास डेली चलती है, हर रोज क्लास होती है। सुबह मॉर्निंग में साढ़े दस बजे से लेकर आपकी साढ़े ग्यारह बजे तक डेली आप लोगों की लाइव क्लासेस यहाँ पर होती हैं। इसके लिए आप लोग जो है अपने BSA Tricky Classes को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। कभी-कभी ये होता है यूट्यूब बहुत सारे बच्चों को नोटिफिकेशन नहीं देता है, ये जो स्पेशल बच्चे होते हैं उनको नोटिफिकेशन देता है, नए वाले लोगों तक नोटिफिकेशन नहीं पहुंच पाता है। तो नए वाले लोगों को क्या करना है कि आपको सारी क्लास फ्री में मिल सके, आप हमारा टेलीग्राम चैनल है, ठीक है ना, आप टेलीग्राम चैनल है अपना टेलीग्राम ओपन कीजिए, वहां पर सर्च बार में सर्च कीजिए at the rate B S A tricky classes, तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल मिलेगा और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। ये एक तरीके का ग्रुप है, इस ग्रुप को ज्वाइन कर लोगे, यहाँ पर आपको सारी फ्री क्लासेस मिलते रहेंगी, ठीक है, सभी फ्री क्लासेस के लिंक मिल जाएंगे, तो कभी भी भटकना नहीं पड़ेगा, चीजों को ढूंढना नहीं पड़ेगा, आपके मतलब की चीज आप तक पहुंच जाएगी। तो अफीम युद्ध जो है ये किन के किन के बीच हुआ था? अफीम युद्ध हुआ था ब्रिटेन और चाइना वालों के बीच में। अफीम को लेकर युद्ध हुआ था ब्रिटेन और चाइना वालों के बीच में। आगे बढ़ते हैं, फिर से मिलाइए, शीत युद्ध, धर्म युद्ध, दीर्घकालीन प्रयाग, धर्म युद्ध करता, रूसी क्रांति, इनको मिलाना है यहाँ पर। शीत युद्ध, धर्म युद्ध, दीर्घकालीन प्रयाण और रूसी क्रांति। चलिए सबसे पहले बात करेंगे शीत युद्ध। शीत युद्ध का संबंध किससे है? ये आपका संयुक्त राज्य अमेरिका वर्सेस सोवियत समाजवादी, इनके बीच में हुआ था शीत युद्ध। धर्म युद्ध की बात करेंगे, सबसे पहला हमारा ए हो गया। धर्म युद्ध की बात करेंगे तो ये धर्म युद्ध जो आपका धर्म युद्ध कर्ता से संबंधित है, तो हमारा यहाँ पर बी वाला पॉइंट तीसरे के लिए हो जाएगा। इसके बाद बात करते हैं हमारा दीर्घकालीन प्रयाण। दीर्घकालीन प्रयाण की बात करेंगे तो इसका संबंध दोस्तों आपका किससे है? अगर हम बात करेंगे तो इसका संबंध है माओ चाइना से। तो दीर्घकालीन जो प्रयाण है इसका संबंध है माओ चाइना कोल्ड वार से, ठीक है ना। और आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ पर रूसी क्रांति। रूसी क्रांति का जो संबंध है ये है आपका 1917 के धर्म युद्ध से। 1917 के दोस्तों आप लोगों के धर्म युद्ध से।
यानी कि अगर हम देखें तो हमारा आंसर आ रहा है फोर थ्री वन टू। अगर आप में से किसी का भी आंसर आ रहा है फोर थ्री वन टू, बिल्कुल राइट। वही मैच समझ में इसलिए नहीं आ रहा होगा क्योंकि देखो अगर इस तरीके से इसको मैच सीधे से लिखते तो पेज बहुत बड़ा हो जाता, क्वेश्चन आपका पेज से बाहर चला जाता। इसलिए जो है इस, इस क्वेश्चन को इस तरीके से लिखा गया है ताकि आपको सारे ऑप्शन अच्छी तरीके से दिख जाए, वरना मैं सेपरेट करता तो आप इस क्वेश्चन को पूरा देख नहीं पाते एक साथ, और ना ऑप्शन दिखते ना आप लोगों को मैच द फॉलोइंग वर्ड दिखता। ठीक है, चलिए, न्याय का जो आर्थिक आयाम है इस पर किसके द्वारा जोर दिया गया था? देखो जो न्याय का आर्थिक आयाम है इस पर जोर दिया गया था समाजवादियों के द्वारा। जिनका भी आंसर आ रहा है समाजवादी, बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आपको दिया गया, इसको देखिए, किस राजवंश के शासनकाल में चीन के ग्रेट वॉल का निर्माण हुआ था? जो चाइना की जो सबसे लंबी दीवार है, कहते हैं स्पेस से भी दिखती है, इसका निर्माण जो है किसके टाइम पीरियड में हुआ था? तो आपका सही जवाब है चिन। उनका नाम क्या था? चिन था, चिन। तो जिनका भी आंसर चिन आ रहा है बिल्कुल परफेक्ट है। अगला सवाल आपके सामने आपको दिया गया है, जैन अवस्था निम्नलिखित में से किसकी पवित्र पुस्तक है? जैन अवस्था निम्नलिखित में से किसकी पवित्र पुस्तक, इसको बताइए। तो आपका सही जवाब हो जाएगा पारसी हो जाएगा। तो जिनका भी आंसर आ रहा है दोस्तों पारसी, बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट, लगातार बसा हुआ विश्व का सबसे पुराना शहर कौन सा है? लगातार बसा हुआ दुनिया का दुनिया का सबसे पुराना शहर, तो दुनिया का सबसे पुराना शहर है दमिश्क। दमिश्क जो है इस दुनिया का सबसे पुराना शहर है यहाँ पर, जो कि बसा हुआ है। फिर अगर हम बात करेंगे भांगड़ा, आजकल पेपर में ट्रेंड सा बनता जा रहा है नृत्य को लेकर, कला को लेकर, संस्कृति को लेकर, इसमें क्या पढ़ना है, किस तरीके से पेपर में आता है। तो भांगड़ा आपको पता है, भांगड़ा हो गया, गिद्दा हो गया, ये सब आप लोगों के पंजाब के हैं। वैसाखी कहाँ का है, कमेंट करके बताना। अगला क्वेश्चन है, कौन सा जोड़ा गलत है? एक तरफ हमने लिए हैं डांस और एक तरफ है राज्य, जैसे कि केरल करगम, गुजरात गरबा, यूपी में नौटंकी, पश्चिम बंगाल जट जाटिन। कल पढ़ाया था आपको क्वेश्चन, इनमें से आपका एग्जाम में भी आया है। करगम बेटा यहां पर केरल का नहीं है, ये गलत दे रखा है, गुजरात का गरबा है, यूपी में आपकी नौटंकी होती है, पश्चिम बंगाल में आपका जट जाटिन है, जटन दे रखा है आपको। तो ये तीनों सही है आपके, गलती किसमें है? केरल में है। तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे, गलत केरल वाला है, है ना, केरल का आपका गलत है। केरल की कली कथक कली, इस तरीके से आपको बताया तो केरल का क्या है, तो ये आपका कथक कली है केरल का, ठीक है।
हाँ, हिंदी की क्लास भी होगी, वही भी मैं कह रहा हूँ आपको, हिंदी, जीके और पीवाईक्यू प्रीवियस पेपर, इसके अलावा प्रैक्टिस पेपर, मॉक टेस्ट, अगर ये सब लगाना है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। आपको इन सभी चीज़ों की जानकारी टेलीग्राम पर मिलती रहेगी। क्लासेस यूट्यूब पर होंगी, लेकिन आपको बता कर होंगे। हम यूट्यूब पर क्लास कब कराएंगे, पहले हम आपको टेलीग्राम पर बताएंगे, उसके बाद आपको पढ़ाएंगे। तो सब कुछ आपको बता के करते हैं, ठीक है। अब देखो आपका अगला सवाल क्या दिया गया है, भारत का निम्नलिखित में से कौन सा विश्व धरोहर मध्य प्रदेश में नहीं? आप बताइए दोस्तों, मध्य प्रदेश आपका, मध्य प्रदेश में कौन सा विश्व धरोहर नहीं है? खजुराहो के मंदिर, ये तो एमपी का, ये सांची स्तूप भी एमपी का है, भीमबेटका भी एमपी में, सूर्य मंदिर कोणार्क लिख ही दिया, तो सूर्य मंदिर कोणार्क ये आप लोगों का दोस्तों ये तो ओडिशा में है ना कोणार्क, तो, तो सूर्य मंदिर कोणार्क है तो ये भी विश्व धरोहर, लेकिन ये ओडिशा में है आपका। और इसे हम लोग जो है ब्लैक पैगोडा भी कहते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों? ब्लैक पैगोडा भी कहते हैं। कमेंट करके बताना दोस्तों, गोल्डन पैगोडा के नाम से कौन मशहूर है? गोल्डन पैगोडा के नाम से कौन सी जगह मशहूर है? खैर सन टेम्पल जो है आपका ये एमपी में नहीं। अगला क्वेश्चन देखिए, मध्य प्रदेश में क्या नहीं मनाया जाता? कौन सा उत्सव? मारवाड़ उत्सव, तानसेन संगीत उत्सव, उस्ताद अलाउद्दीन उत्सव या फिर कालिदास सम्मान। देखो मध्य प्रदेश में मारवाड़, मारवाड़ नाम से लग रहा है राजस्थानी नाम लग रहा है, तो मारवाड़ जो है आपका ये मध्य प्रदेश में नहीं मनाया जाता। वेरी गुड। गोल्डन पैगोडा के नाम से आपका म्यांमार जाना जाता है। गोल्डन टेम्पल नहीं बोलना है, जय स्वंकर, ठीक है ना, जय स्वंकर। तुम उसकी डीपी देखते रह गए और वर्दी वाला जो है भाई सिलेक्शन ले गया। तुम उसकी डीपी देखते रह गए और यहाँ पर कोई और फोकस करने वाला सिलेक्शन ले गया, और जिसकी तुम डीपी देखते रह गए वर्दी वाला शादी का कार्ड तुम्हें थमा के चला गया, ठीक है ना। जिसकी तुम डीपी देखा करते थे बेटा उसका शादी का कार्ड तुम्हें थमा के चला गया। तो डीपी मत देखो, पढ़ाई पर फोकस करो, जिस तरीके से मैं पढ़ा रहा हूं उस पर फोकस करो, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपके सामने आपको दिया गया, इसको देखिए। संगीत नाटक अकादमी के द्वारा, संगीत नाटक अकादमी के द्वारा भारतीय शास्त्रीय नृत्य के रूप में, भारतीय शास्त्रीय नृत्य के रूप में 2000 में मान्यता प्राप्त सत्रिया नृत्य दोस्तों कहाँ का है? आप लोग दोस्तों मुझे बताइए, सत्रिया नृत्य जो है कहाँ का है? सत्रिया, सत्रिया असम का क्लासिकल डांस है। सत्रिया जो है आप लोगों का ये असम का क्लासिकल डांस है। तो अगर आपका आंसर आ रहा है असम, बिल्कुल राइट है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इसको देखिए। निम्न में से दिल्ली का कौन सा प्राचीन स्मारक, निम्न में से दिल्ली का कौन सा प्राचीन स्मारक विश्व धरोहर स्मारक नहीं है? तो आपका सही जवाब हो जाएगा जंतर मंतर। तो आपका परफेक्ट आंसर आपका हो जाएगा जंतर मंतर आ जाएगा। जंतर मंतर जो है ये प्राचीन स्मारक विश्व धरोहर स्मारक नहीं है, ठीक है भाई। चलिए तो सभी पुलिस वालों ध्यान से पढ़ते चलो यहाँ पर, तुम्हें देश को संभालना है, देश का आधार तुम पर है, तुम लोग युवा लोग हो, देश की जिम्मेदारी तुम लोगों पर है, आगे देश को संभालना तुम्हारा काम है। लोगों के झगड़े झमेले झंझट इन सबको संभालना काम तुम्हारा है, लोगों की लड़ाई को सुलझाना तुम्हारा काम है, जनता के बीच में सही तरीके से न्याय करना भी तुम्हारा काम है। तो ये सब तुम्हारा काम है, इसलिए अच्छे से पढ़ो, अभी से अपनी मेंटेलिटी को सही करो। चलिए बताइए दोस्तों, यहाँ पर कौन सा स्मारक विश्व धरोहर के स्मारकों में सबसे पहले बसा हुआ स्मारक है? तो सबसे पहले बसा हुआ जो स्मारक है ये है जैसलमेर किला। तो अगर आपका आंसर आ रहा है जैसलमेर किला, बिल्कुल राइट है। अगला सवाल देखिए क्या दिया गया है। भारतीय संगीत के महान संगीतज्ञ उस्ताद बिस्मिल्लाह खान, उस्ताद बिस्मिल्लाह खान, इनका संबंध किससे है? सहनाई, ठीक है ना। बिस्मिल्लाह खान का संबंध है सहनाई से है। अगला सवाल आपके सामने है, बौद्धों के पवित्र अवशेषों पर निर्मित गुंबदाकार छत वाली अर्धगोलाकार संरचना को क्या कहते हैं? तो इसको बोलते हैं स्तूप। तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सही जवाब आपका स्तूप हो जाएगा। जो अपने ड्यूटी और अपने कर्तव्य को जो है सही ढंग से नहीं करते हैं, एक दिन उन्हें ईश्वर जो है बहुत ऊपर ले जाकर वहां से छोड़ देता है। जो भी बेटा ईश्वर आपको कार्य दे रहे हैं तो ईमानदारी से करो, ठीक है ना। जो ब्राइब की आप बात कर रहे हो, आप लोगों ने देखा होगा अधेड़ उम्र में लोग जो है सस्पेंड कर दिए जाते हैं। अधेड़ उम्र में लोगों को सस्पेंड होते हुए देखा है मैंने, अधेड़ उम्र में लोगों को सस्पेंड होता हुआ देखा है मैंने, जिंदगी को तबाह होते हुए उनकी देखा है मैंने। इसलिए अपने काम को ईमानदारी से करो। ईश्वर जो तुम्हें आगे जिम्मेदारी देने वाले हैं उसको पूरी जिम्मेदारी से निभाओ, नहीं तो आगे सस्पेंड हो जाओगे, फायदा क्या है? इतनी मेहनत करके पढ़ाई लिखाई करके जाओगे और फिर आगे सस्पेंड हो जाओगे तो क्या करोगे? अगला सवाल आपके सामने आपको दिया गया, इसको देखिए। यहूदियों के धार्मिक पाठ का नाम क्या है? यहूदियों के धार्मिक पाठ का नाम क्या है? मूसा संहिता। यहूदियों के धार्मिक पाठ का नाम है मूसा संहिता। तो जिनका भी आंसर आ रहा है मूसा संहिता, बिल्कुल राइट है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, इसको देखिए। गेटवे ऑफ इंडिया किसके द्वारा बनवाया गया था? दोस्तों बताइए, गेटवे ऑफ इंडिया किसके द्वारा बनवाया गया था? ठीक है ना। तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे, जॉर्ज विटेट द्वारा। गेटवे ऑफ इंडिया जो बनवाया गया था, ये बनवाया गया था जॉर्ज विटेट के द्वारा। अगर आपका आंसर आ रहा है जॉर्ज विटेट, बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत माता नामक प्रसिद्ध पेंटिंग के चित्रकारी, मैंने कल पढ़ाया था शायद आपको, भारत माता वाला क्वेश्चन शायद मैंने कल पढ़ाया है कि भारत माता जो पेंटिंग थी ये बनाया था अविंद्रनाथ टैगोर ने। ये पेंटिंग के फेमस पेंटर कौन है? अविन अवनिंद्र अवनिंद्र नाथ टैगोर।
भारत का राष्ट्रीय फल क्या है? भारत का राष्ट्रीय फल आम है, ये बच्चों वाला सवाल नहीं है। इसका मतलब यह है बेटा कि एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है राष्ट्रीय प्रतीक। तो इंडिया के जितने भी नेशनल सिंबल हैं, ये आम बताने का मतलब खाली आम नहीं है, हम आम आम की बात नहीं कर रहे हैं। इस सवाल को बताने का मतलब यह है कि आपके पेपर में नेशनल सिंबल से क्वेश्चन आता है, ठीक है। भारत के राष्ट्रीय कैलेंडर का पहला मास कौन सा होता है? अगर हम बात करेंगे इंडिया का जो पहला नेशनल कैलेंडर होता है, इसका पहला महीना कौन सा होता है? चैत्र का। तो आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? चैत्र हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का राष्ट्रीय पुष्प का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो भारत का राष्ट्रीय पुष्प का वैज्ञानिक नाम बताना है। तो कमल का आप लोग मुझे जो है साइंटिफिक नेम बताइए। कमल का दोस्तों आप लोग मुझे साइंटिफिक नेम बताइए जल्दी से। अब देखिए आपका अगला सवाल दिया गया है, सर्वश्रेष्ठ फीचर का राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त करने वाली फिल्म कौन सी थी? दोस्तों सर्वश्रेष्ठ फीचर का राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली फिल्म जो है कौन सी थी? तो ये थी श्यामची आई। तो जिनका भी आंसर आ रहा है श्यामची आई, बिल्कुल राइट है, सही जवाब हो जाएगा श्यामची आई हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की फिल्म और टेलीविजन संस्था कहां पर है? भारत की फिल्म एवं टेलीविजन संस्था है पुणे में। तो हमारा सही जवाब क्या हो जाएगा? पुणे में। फिल्म और टेलीविजन संस्था हमारी पुणे में है। कोंकणी कहाँ की शासकीय भाषा है? क्या आप जानते हो कोंकणी कहाँ की शासकीय भाषा है? कोंकणी एक तो गोवा में मैंने सुना है गोवा की कोंकणी है, एक दमन और दीव की भी है, पास में ही है दोस्तों। तो कोंकणी दमन और दीव की भी जो है शासकीय भाषा है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, प्रसिद्ध पेंटर राजा रवि वर्मा किस रियासत से जुड़े थे? राज बहुत ही फेमस पेंटर हैं ये आपके, राजा रवि वर्मा किस रियासत से जुड़े थे? हमारा सही जवाब हो जाएगा त्रावनकोर। जिनका भी आंसर आ रहा है त्रावनकोर, बिल्कुल राइट है। अगला क्वेश्चन, उस स्वतंत्रता सेनानी का नाम बताइए जिसके चित्र वाला पांच रुपए का सिक्का आरबीआई के द्वारा चलाया गया। क्या आप लोगों के पास पांच रुपए का सिक्का है जिसमें उस स्वतंत्रता सेनानी का जो है चित्र बना हुआ है जिसे आरबीआई ने चलाया था? भगत सिंह। तो देखो भगत सिंह जो हमारे हैं इनको पांच रुपए के सिक्के पे बनाया गया है, तो राइट आंसर हो जाएगा भगत सिंह। कुचिपुड़ी कहाँ का लोक नृत्य है? ये क्लासिकल डांस है आंध्र प्रदेश का। कच्चीपुड़ी आपका आंध्र प्रदेश का है। कच्चीपुड़ी आपका आंध्र प्रदेश का है। राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों का प्रारंभ जो है कब किया गया था? साथियों आप लोग दोस्तों मुझे बताइए, राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों का प्रारंभ जो है आप लोगों का कब किया गया था? अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो हमारा सही जवाब क्या हो जाएगा?
हम्म वेरी गुड, शाबाश, बहुत बढ़िया। मेरे हिसाब से सवाल का जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आप लोगों का 1973। अगर आपका आंसर आ रहा है 1973, तो राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों का प्रारंभ 1973 है। प्रति प्रतिमाप परख, ठीक ना, प्रतिमापरक व्यक्तित्व अमृता शेरगिल का जन्म स्थान। आप दोस्तों मुझे बताएंगे यहाँ पर अमृता शेरगिल का जन्म स्थान बताइए दोस्तों कहां पर है। अमृता शेरगिल का जन्म स्थान आपको बताना है क्या हो जाएगा। अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो हमारा परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, तो इनका जन्म हुआ था हंगरी में। अमृता शेरगिल का दोस्तों जन्म कहाँ हुआ था, अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो हमारा परफेक्ट आंसर आपका हो जाएगा, इनका जो जन्म हुआ था दोस्तों ये हुआ था आपका हंगरी में। ठीक है भाई लोगों, अब बढ़ते हैं आगे। अगला सवाल आपके सामने आपको दिया गया है, राग कामेश्वरी, राग कामेश्वरी की रचना किसने की? राग कामेश्वरी की रचना दोस्तों जो है किसने की है ये आपको बताना है। चलिए ए, बी, सी या फिर डी। बेटा किंग इसलिए क्योंकि जब तुम महान बन जाओगे, जब तुम कुछ बढ़िया काम कर लोगे इस दुनिया में, इस दुनिया के लिए कुछ अच्छा करके जाओगे, तो लोग तुम्हारे बारे में पढ़ेंगे कि किंग जो थे इन्होंने कब एलएलबी किया, ये ग्रेजुएट कब हुए, पहली बार स्कूल कब गए थे, इन्होंने पहली बार अम्मा बोलना कब सीखा था, किंग का जन्म कहाँ हुआ था, किस स्थान पर हुआ था, ओके, इस तरीके से इन्होंने कौन कौन से कार्य किए। तो ये सारी चीजें जो है आप लोगों के लिए पूछी जाएंगी जब आप महान काम करोगे। ठीक है, तो पढ़ना पड़ता है बेटा, जब आप मेहनत करोगे, कुछ अच्छा काम करोगे दुनिया के लिए, तो लोग तुम्हारे बारे में भी पढ़ेंगे। तो आपका सही जवाब यहां से हो जाएगा पंडित रविशंकर। तो राग कामेश्वरी की रचना किसने की थी? तो राग कामेश्वरी की रचना की थी पंडित रविशंकर ने। तो अगर आपका आंसर आ रहा है पंडित रविशंकर, बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आपको दिया गया, इसको देखिए मेरे भाइयों, भारतीय वोकल म्यूजिक का प्राचीन रूप क्या है? साथियों अब आप बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। भारतीय वोकल म्यूजिक का प्राचीन रूप क्या है? तो आपका सही जवाब हो जाएगा ध्रुपद। ठीक है ना, अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो हमारा सही जवाब हो जाएगा ध्रुपद हो जाएगा। वोकल म्यूजिक का प्राचीन रूप है ध्रुपद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, समष्टि अर्थशास्त्र में किस मूल समस्या का अध्ययन किया जाता है? समष्टि अर्थशास्त्र में किस मूल समस्या का अध्ययन किया जाता है? आय के उत्पादन का, इनकम जनरेशन। तो जिनका भी आंसर आ रहा है दोस्तों इनकम जनरेशन बिल्कुल परफेक्ट है, सही जवाब हो जाएगा इनकम जनरेशन हो जाएगा।
वोकल म्यूजिक नहीं सुना आप गूगल पे या यूट्यूब पे डाल के सुनिए, आपको वोकल म्यूजिक मिलेंगे सारे, ठीक है। इसके अलावा इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न, प्रतिफल की जो आंतरिक दर होती है ये कैसी होती है, इसकी बात करें तब गिरती है। प्रतिफल की जो आंतरिक दर होती है ये गिरती है तब किसी निवेश का वार्षिक जो प्रतिफल होता है ये बढ़ने लगता है। अगर ये गिरेगी तो यहां पर निवेश का वार्षिक प्रतिफल जो है बढ़ने लगेगा। चलिए अब बढ़ते हैं आगे। अगला सवाल आपके सामने आपको दिया गया है, इसको देखिए। निवेश गुणक का मूल्य संबंधित है किससे? निवेश गुणक का मूल्य किससे संबंधित है? ठीक है, तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो हमारा सही जवाब हो जाएगा उत्प्रेरित निवेश में परिवर्तन के कारण आय में परिवर्तन से। तो आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी आ जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। विकसित अर्थव्यवस्था में बचत दर अपेक्षाकृत कम होती है, जिसका कारण क्या है? देखो जो भी डेवलप्ड इकोनॉमी है यहाँ पर बचत जो रेट होता है वो कम होता है। इसका जो रीजन है वो है कल्याण कार्यक्रम, क्योंकि ये लोग वेलफेयर प्रोग्राम पर ज़्यादा खर्चा करते हैं, ये लोग कल्याण पर काम ज़्यादा करते हैं, इसलिए बचत कम होती है, बचत वाला पैसा कल्याण पे लगाते हैं। तो रीजन है वेलफेयर प्रोग्राम। क्या आर्थिक समस्या नहीं है? बताइए, क्या आपकी आर्थिक समस्या नहीं है? तो यह तय करना कि फुर्सत के समय को विभिन्न तरीकों में किस तरीके से व्यतीत किया जाए, ये कोई आर्थिक समस्या नहीं कि जब आप फ्री हो। सर स्किप क्यों कर रहे हैं? अच्छा क्वेश्चन स्किप क्यों कर रहे हैं? क्वेश्चन बेटा स्किप मत करो, पढ़ाई पर फोकस करो, ठीक है ना। तो बेटा ये तय करना कि फुर्सत के समय कौन सा काम किया जाए, ठीक है ना। अब जैसे कि जब हमारे किंग भाई साहब खाली होते हैं तो खाली टाइम में सोचते हैं अपने बाल काट लें, क्रीम पाउडर लगा लें। खाली होते हैं तो सोचते हैं यहाँ पर बाल वाल काट लिए जाए, नाखून काट लिए जाए, दांत साफ कर ली जाए। तो बेटा ये जो किंग के जितने भी काम है खाली टाइम में जो करते हैं, इनके जितने भी खाली टाइम के जो काम है, ये सारे जो काम है ये बेटा हमारे आर्थिक समस्या नहीं है। आर्थिक समस्या में दोस्तों कौन कौन सी चीजें आती हैं? जैसे कि सवेतन वाले काम को करना, ये हमारी आर्थिक समस्या है। इसके अलावा यह तय करना कि हमें किस चीज पर खर्च करना है देश के लिए। इसके अलावा व्यक्ति बचत जो आप लोगों की है उसमें वैकल्पिक तरीकों से चुनना कि हम पैसे को कैसे बचा सकते हैं। जो मैंने काम बताया ये सारे आपके फालतू काम है, इसको हमारी अर्थव्यवस्था से कोई लेना देना नहीं है। ये जो तीन काम हमने बताए हैं, ठीक ना, ये जो तीन काम बताए ये आपकी आर्थिक समस्या है, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन आपके लिए और है। The journal theory of employment industry interest and money, ये पुस्तक कब प्रकाशित की गई थी? तो दोस्तों बताइए ये पुस्तक जो है आपकी कब प्रकाशित की गई थी, बताइए। तो मेरे भाई अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा?
तो 58 क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 1936। ठीक है, बस तो आज की क्लास में इतना ही रखते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों यहाँ पर क्लास अच्छी लगी होगी, और अगर ये क्लास आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और अपनी क्लास को मिलकर आप सभी लोग जो है सपोर्ट करें। मिलते हैं आप लोगों से अगली क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार। जय बीएसए, जय bsa class, और आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।